जैसा कि आप सभी ने अभी तक India's Most Wanted film का ट्रेलर देख लिया होगा और ट्रेलर ने आते ही काफ़ी धूम मचा दी है। और ट्रेलर में हम सभी ने देखा है कि कैसे Arjun Kapoor अपनी चार लोगों की टीम के साथ आगे बढ़ते हैं एक आतंकवादी को पकड़ने के लिए। पर सबसे बड़ी जो बात है इस ट्रेलर में वो ये है कि ये फिल्म किसके बेस पर आधारित है, इसके अंदर जो आतंकवादी के ऊपर फिल्म दिखाई गई जिसको India's Most Wanted और इंडिया का ओसामा कहा जा रहा है, जिसको वो आखिर है कौन, क्योंकि किस आतंकवादी के ऊपर ये फिल्म बन रही है अभी तक क्लियर नहीं हो पाया। इसी के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मेरे सहयोगी विष्णु शर्मा जी। तो चलिए बात करते हैं विष्णु शर्मा जी से कि फिल्म का क्या आधार है, फिल्म की कहानी क्या होगी। आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल चैनल इन खबर। तो विष्णु जी, जो ये फिल्म है,
दरअसल जो आपने बोला ना उसमें ट्रेलर में लिखा रहा है इंडियाज ओसामा, तो तब हमें भी लगा कि कौन हो सकता है।
यस सर, जी
तो थोड़ा बहुत हमने बॉलीवुड के सोर्सेज और बाकी जो ट्रेलर देखा उसमें जो कहानी आप देख रहे हैं कैसे नेपाल जाती है कहानी, वो नेपाल में पकड़ने जाते हैं और बाकायदा उसमें एक बात की गई सीरियल ब्लास्ट और इंडिया ओसामा, इन दोनों तीनों चीज़ों को मिला के एक ही नाम उभरता है, वो है यासीन भटकल का।
जी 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 जी
अगर आपको मैं बताऊं कि आपको ध्यान होगा कि शाहरुख की बहुत बार एयरपोर्ट्स पे तलाशी होती है, शाहरुख खान की,
जी, उनको यूएस में पकड़ा जाता है।
तो ये कहा जाता है कि वो शाहरुख खान की वजह से नहीं होती है, उनके मुस्लिम नाम की वजह से नहीं होती है, उनके नाम शाहरुख की वजह से होती है।
जी
तो जो यासीन भटकल है वो नेपाल के पोखरा में यूनानी डॉक्टर शाहरुख बन के रह रहा था। तब से उसकी तलाश जारी थी। जब 2009 में या 10 में ऐसे कुछ एक लिस्ट सौंपी गई थी पाकिस्तान को, जिसमें एनआईए की तरफ से 10 नाम थे, 40 आईबी की तरफ से नाम थे, 50 नाम थे मोस्ट वांटेड के में दाऊद इब्राहिम जैसे लोग भी शामिल थे।
जी जी
उसमें यासीन भटकल का नाम था। इसमें एक भटकल जो वर्ड है, एक्चुअली इसका नाम है अहमद सिद्दी पापा और असली नाम भटकल एक जगह है कर्नाटक में, जिसे मिनी दुबई बोला जाता है, अच्छा रईसों का इलाका है वो।
जी, यस सर, जी
और वहाँ पे ये बंदा 10th में शायद फेल होने के बाद दुबई चला गया था, 2005 की बात है।
जी
वहाँ पर अहमदी नाम था तब उसका। वहाँ से वो जो उसने पूछताछ में बताया, वहाँ से वो कराची गया और कराची का वीज़ा नहीं था उसके पास।
जी
कराची एयरपोर्ट पे जाहिर है पकड़ा जाता, लेकिन उसकी सेटिंग इस तरह से की थी उसके आकाओं ने कि कराची एयरपोर्ट से उसको बिना वीज़ा के वहाँ से निकाल ले जाया गया और करीब 8 से 10 घंटे की रन के बाद उसको एक ट्रेनिंग कैंप में ले आया गया।
जी
और ये सब उसने पूछताछ में बताया।
जी
वहाँ से उसकी ट्रेनिंग शुरू हुई। उसके बाद वो फिर इंडिया आता है। दिल्ली में लखनऊ का लड़का इमरान बन के वो एक लड़की जाहिदा थी, उससे शादी करता है। उसकी बीवी को पता ही नहीं था कि उसका पति क्या करता है।
जी
अभी भी उसकी बीवी दिल्ली में।
जी
उसके बाद उसकी जो ट्रेनिंग थी उस कदर थी, उसको ओसामा क्यों कहा गया, उसने ट्रेनिंग दी, एक दरभंगा मॉड्यूल मिला। अगर आपको ध्यान हो, जर्मन बेकरी कांड, बेंगलोर में स्टेडियम में जो विस्फोट हुए, जर्मन बेकरी में पुणे की विस्फोट हुआ, अहमदाबाद में विस्फोट हुए, दिल्ली में हुए, तमाम सारे जितने लोग थे, उसने एक नया संगठन बनाया, इसको नाम दिया इंडियन मुजाहिदीन। दरअसल होता ये था कि पहले ही कहा जाता था पाकिस्तान से आतंकी आते हैं, फोड़ के चले जाते हैं। ऐसे में मुजाहिदीन बाहर से ना आए, इंडियन सोयल पे जन्मे और यहीं पले बड़े हैं। इंडियन मुजाहिदीन नाम दिया। बिहार के दरभंगा में उसने ट्रेनिंग का एक सिस्टम बनाया, वहाँ से लड़के तमाम निकलने लगे, बिहारी लड़कों को उसने यूज़ किया और भी तमाम जगह के लड़के, गैंग था पूरा, रियाज भटकल उसके साथ था, उसका भाई उसके साथ था, उन सबके साथ मिला के उसने इंडियन मुजाहिदीन बनाया। और उसके बाद ये लगातार बम फोड़ने लगे और वो इतनी सफाई से बच जाता था। उस दौरान स्काइप नई नई आई थी, लोगों को पता नहीं था, इंटरसेप्ट कॉल उनकी हो नहीं पाती थी, स्काइप के जरिए बात करते थे। और कई बार वो जैसे कलकत्ता में एक बार पकड़ा भी गया, रांची में शायद, तो पुलिस ने पकड़ भी लिया, लेकिन उसका रिकॉर्ड उनके पास नहीं था, वो निकल गया।
जी।
ऐसा कई बार हुआ कि वो पकड़ में आता, जैसे उसका पहली बार सीसीटीवी फुटेज मिला था, जर्मन बेकरी का जो सीसीटीवी था वहाँ मिला, लेकिन उसे पहचान नहीं पाए। धीरे धीरे जब उसने करीब नहीं तो 10 सीरियल ब्लास्ट में 140 लोगों को मारा होगा।
जी।
That's why लोग दाऊद को याद करते हैं कि बहुत बड़ा क्रिमिनल था, बहुत ये था। इंडियाज मोस्ट वांटेड में आना इतनी आसान बात नहीं थी, लेकिन जब वो पकड़ा गया,
जी।
तो उसकी कहानी किसी को नहीं पता, एक गोली नहीं चली। और ये बताया गया कि बिहार की पुलिस ने पकड़ा है, किसी मीडिया ने खबर छापी कि नेपाल की पुलिस ने बिहार की पुलिस को दे दिया है। दरअसल नेपाल इंडिया जो सीमा है वहाँ पे रक्सौल है, वहाँ पे वो पकड़ा गया और फिर उसके बाद मोतिहारी ले जाया गया। तब जो डीजीपी थे अभय प्रसाद, उन्होंने जानकारी दी कि हमारे कुछ 3-4 ऑफिसर इन्वॉल्व थे इस ऑपरेशन में। उस ऑपरेशन की जानकारी ज़्यादातर, क्योंकि जो जो लोग ऑपरेशन में इन्वॉल्व थे उनको एक तरह से बचा के रखना था, तो वो जानकारी पूरी तरह से बाहर नहीं आई। आई भी होगी तो तब आई होगी जब लोगों को इस बारे में पता नहीं था। तो ऐसे में राजकुमार गुप्ता, उनको एक अच्छा खासा ये प्लॉट था कि ये कुछ, एक तो वो इंडिया का ओसामा इतना बड़ा नाम है और ऐसी आसानी से कैसे पकड़ लिया।
जी,
तो मुझे ये तो नहीं लगता कि पूरी तरह से उन्होंने उस कहानी को, उनके पास पूरी डिटेल होगी। जिस तरह से उरी जिन लोगों ने बनाई उनके पास पूरी डिटेल नहीं है।
जी।
उरी में उन लोगों को नहीं पता था कि एक बार रेकी करने गई थी सेना और दूसरी बार गए हैं वो अटैक करने वहाँ पे।
जी, जी।
एक बार तो उस सेम पॉइंट पे जाके रेकी करके वापस आ गए थे, ये उन्होंने कहीं मेंशन नहीं किया पिक्चर में। तो इसमें भी प्योर फैक्ट नहीं होगा, लेकिन वहीं नेपाल की जो शूटिंग है वो दिखाया गया है। गोली नहीं चली, ये बताया जाता है कि ये सच है, वाकई में उसको इस तरह से निकाल कर लिया गया, अभी तिहाड़ जेल में बंद है।
जी।
तो ये उसके इर्द गिर्द ये पूरी कहानी यासीन भटकल के इर्द गिर्द रची गई। और लगता है कि इंडिया को, इंडिया की जनता को इस फिल्म के जरिए वाकई में कुछ नई चीज़ पता चलेगी, क्योंकि यासीन भटकल के अरेस्टिंग के बाद उसने तिहाड़ में एक बार कुछ भूख हड़ताल की थी, उसके बाद उसकी कहानी एक तरह से ख़त्म है।
जी।
तो अब लोगों को नहीं पता, मुझे लगता है फिल्म अच्छे से उस चीज़ को बताएगी, Arjun Kapoor की फिल्म।
जैसा कि आप सभी ने देखा, जिसको ना पता हो, जिसने ट्रेलर देखा हो, ट्रेलर देख के कंफ्यूज हो गए हो कि India's Most Wanted film में किसको दिखाया जा रहा है, ये फिल्म किसके ऊपर आधारित है, क्योंकि जो आतंकवादी है उसका चेहरा भी नहीं दिखाया गया, ना तो उसका नाम बताया गया इस फिल्म में। तो ऐसे में ये वीडियो उनके लिए स्पेशल है जो ये फिल्म देखना चाहते हैं और ये फिल्म का ट्रेलर उनको पसंद आया है पर उनको समझ में नहीं आया कि फिल्म किसके ऊपर बन रही है। जैसा कि मेरे सहयोगी विष्णु शर्मा जी ने आपको बताया कि फिल्म यासीन भटकल के ऊपर आधारित है। जी हाँ, इस फिल्म को लेकर हमारे पास कोई और अपडेट आएगी तो हम आपके बीच जरूर आएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल InKhabar subscribe जरूर करें। धन्यवाद।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।